प्रायोजक फ्रेंड्स बायोटेक, किसानों का विश्वास, खेती उपयोगी सभी प्रकार के ऑर्गेनिक औषधि एवं खतों के लिए आज ही संपर्क करें फ्रेंड्स बायोटेक। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर इनकी एक से तीसवीं जयंती के उपलक्ष्य में आप सभी को बहुत बहुत बधाई। आज केंद्रीय मानवाधिकार संगठन नई दिल्ली मुख्य कार्यालय nagpur यहाँ पे जयंती के शुभ अवसर पर एक छोटे खानी कार्यक्रम रखा गया है, क्योंकि आप सभी जानते हो कि गए साल से कोविड ने अपना बहुत ही प्रकोप बढ़ाया हुआ है। उसी के उपलक्ष्य में अभी सभी सण उत्सव जो है, त्यौहार जो है, वो सोशल डिस्टेंसिंग और अपने घरों में ही मनाया जा रहा है। उसी के उपलक्ष्य में कोविड नाइन्टीन का प्रकोप जो है वो ध्यान में रखते हुए हमने भी इस कार्यालय में डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जयंती का कार्यक्रम आयोजित किया गया है। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जैसे कि बहुत बार एक पर्टिकुलर वही दिन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर का जन्म कब और कहाँ, उनका एजुकेशन कैसे, कब और कहाँ, उनकी शादी किससे और कब, उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में किन किन जीवों के लिए क्या किया, ये हर बार मुझे तो नहीं लगता कि बताने की जरूरत है, क्योंकि यह सत्य है। मगर कुछ ऐसे भी, कुछ ऐसे भी बेवकूफ लोग इस दुनिया में है कि जिनको सच्चाई पसंद नहीं, या फिर सच्चाई हजम नहीं होती, या फिर उन्हें यह जानना ही नहीं है। क्योंकि हमने अपने महापुरुषों को एक दायरे में समेट के रखा हुआ है। जैसे अभी ग्यारह तारीख को महात्मा फुले इनकी जयंती थी, प्रशासन को भी शायद भूल गए, शासन प्रशासन भी भूल गया। इतनी विकट परिस्थिति है कि महात्मा फुले, जिनको डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ने अपना गुरु माना, जिन्होंने शिवाजी महाराज की समाधि ढूंढ के निकाली, इसलिए उन व्यभिचारी लोगों ने उनको समाज से बाहर निकाला, उनकी अवहेलना की, उनके परिवार की अवहेलना की। उस महात्मा फुले को भी आज भूल गए। आपको एक बात बता दूं कि आप सभी एंड्रॉयड मोबाइल यूज करते हो, उसमें तारीख का कॉलम दिखता है पूरा, आप कितने कौन सा भी साल देखो, तारीख देखो, उसमें ये अमावस्या, वो प-, पूर्णिमा, ये अमुक ढमुक सब दिखाई देगा, लेकिन ग्यारह तारीख चेक करो, उसमें महात्मा फुले जयंती का उल्लेख भी नहीं किया गया है। तो आप सोच सकते हो कि हम हमारे लिए जिन्होंने स्त्री मुक्ति के लिए, विधवा विवाह के लिए, सती प्रथा बंद हो इसके लिए जिन्होंने अहोरात्र प्रयत्न किया, अपना पूरा जीवन अर्पण किया, आज हम उनको भूलते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि शायद ही हमने उनको एक समाज की जो दायरा है उनमें कहीं ना कहीं बंद करके रखा है। जैसे कि डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर, अब डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर का जीवन काल क्या है ये सबको पता है। संविधान जो लिखा उन्होंने वो भी पता है, जो संविधान के माध्यम से आज पूरा देश चल रहा है। जब बाबा साहब ने संविधान लिखा तो लिखते समय ही 300 साल फ्यूचर, यानी 300 साल आगे तक क्या होगा और किन चीजों की जरूरत पड़ेगी, इतनी लंबी सोच रखते हुए उन्होंने संविधान बनाया। इसीलिए ये विश्व का सबसे बड़ा और अच्छा संविधान माना जाता है। अब उसमें आप पानी की समस्या ले लो कि इन फ्यूचर पानी की समस्या कितनी बढ़ने वाली है, इनके लिए बाबा साहब ने तभी संविधान में इंप्लीमेंट करके रखा है, संविधान में लिख के रखा है कि कहां कहां छोटे खानी धरण बनना है, क्या करना है, ये सब उन्होंने लिख के रखा है। अपनी इकोनॉमी, अब जब बाबा साहब ने संविधान लिखा वो काल में इकोनॉमी कैसी थी और 300 साल तक इन फ्यूचर इकोनॉमी का क्या रहेगा, ये भी सोचते हुए उन्होंने इकोनॉमी का भी ऑप्शन संविधान में लिखा, जिसके ऊपर आज आरबीआई काम कर रहा है। तीसरी बात, अब कृषि के ले लो, अपना देश है कृषि, कृषि प्रधान देश है, तो किसानों के हित के लिए क्या रहेगा, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, ये सारी चीजें संविधान में भी उन्होंने उस समय ही बना के रखी है। फिर भी आज किसानों को रास्ते पे आना पड़ रहा है। तो ये अपन बोल सकते हैं कि शायद ही जिस तरीके से किसानों के हित के लिए बाबा साहब ने बोला है, महात्मा फुले ने शेतकऱ्याचा आसूड, इसमें जिस तरीके से लिखान किया गया है और वही बात बाबा साहब ने संविधान में रखते हुए कृषि के लिए भी कुछ बातें अच्छी बनाई रखी गई है, तो वो हिसाब से शायद ही ये सरकार कार्य नहीं करता होगा, इसलिए आज किसानों को सड़कों पे उतरना पड़ रहा है। आज बहुत ही बड़ा, शायद ही ये 21वीं सदी का बहुत ही बड़ा किसान आंदोलन ये है कि इतना लंबा टाइम तक किसान आंदोलन चला, उसको खदेड़ा गया, उसको रौंदा गया, उसके ऊपर बहुत सारी ऐसी परिस्थितियां लाई गई कि वो भगे, ये किसान आंदोलन खत्म हो, ऐसी बातें की गई, मगर उनके हित के लिए कोई भी ऐसी चुनि-, सुनिश्चित बैठक हो या फिर वार्ता नहीं की गई। क्यों? कि शायद ही जो बाबा साहब ने इंप्लीमेंट किया गया है तो वो मानने को तैयार नहीं है, या अगर मानते हैं तो फिर उनको कार्य करना नहीं है।
बहुत से लोग बोलते हैं कि पर्टिकुलर इन कम्युनिटी के लिए बाबा साहब ने किया है, इस कम्युनिटी के लिए कम्युनिटी के लिए किया है, मगर कभी उन्होंने बाबा साहब ने लिखा संविधान पढ़ना चाहिए कि बाबा साहब ने संविधान में अगर एक ही कम्युनिटी के लिए, जैसे बाबा साहब ने, और एक बात बोली जाती है कि बाबा साहब का बहुत से लोग मानते तो है लेकिन दिल से नहीं मानते। कहते हैं कि जैसा बहुजन कम्युनिटी के लोग हैं, एससी कम्युनिटी के लोग हैं, शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, वो बहुत ज़्यादा मानते हैं। उसके अगेंस्ट में भी लोग हैं जो बहुत ज़्यादा मानते हैं, और कोई कोई ऐसे भी लोग हैं जो मानते हैं लेकिन दिल से नहीं मानते। अगर किसने लिया तो ठीक है, जय भीम, नहीं लिया तो ठीक है, मगर कभी उनके जो भी बहुत सारे त्योहार या फिर शासकीय भी शासकीय कार्यक्रम भी लिए जाते हैं, वहां पे भी उनके प्रति दुर्व्यवहार स्पष्ट दिखाई पड़ता है। बार बार उस कार्यक्रम में किसी ना किसी को बोलना पड़ता है, आइए ना पुष्प अर्पण कीजिए ना, आइए ना फूल डालिए ना, आइए ना जयघोष कीजिए ना। क्यों? उनके घर में उनके बेटी की, उनके लड़के की खुद की अगर शादी रहती है तो क्या खुद को बोलना पड़ता है जाना ना बोलना, जाना हल्दी लगाना? नहीं, उनको मालूम है, बराबर है। लेकिन ऐसे भी लोग हैं एक संकुचित बुद्धि वाले कि जो ये सोचते हैं कि ये लोग पर्टिकुलर वही समुदाय से रिलेटेड है और उन्होंने वही समुदाय के लिए कुछ किया है। उसमें फिर महात्मा फुले आ गए, सावित्री माई आ गई, गाडगे महाराज आ गए, तुकाराम महाराज आ गए, संत कबीर आ गए, जितने भी जो थोर पुरुष महापुरुष विचारवंत हुए हैं उनके संबंध में सभी की यही बातें, यही पर्टिकुलर समाज से रिलेटेड, लेकिन उनके कार्य उन्होंने क्या किए और उनकी क्या इच्छा थी ये शायद ही कहीं बताया गया होगा या शायद ही किसी ने सोचा होगा। बहुत सारी चीजें होती है कि बाबा साहब को लेकर बहुत सारे लोग ये चीज आज भी सोच अलग से रखते हैं। कोई भी करता है मगर दिल से कोई नहीं करता। अब दूसरी बात कि बाबा साहब को शायद, ऐसा मैं पर्टिकुलर नहीं बोलूंगा कि उनको दिमाग के बाहर या दिल के बाहर से हम लोग इसलिए भी मानते होंगे कि बाबा साहब ने जो बाईस प्रतिज्ञा ली, बाबा साहब ने धम्म परिवर्तन किया, बौद्ध धर्म का स्वीकार किया उन्हें छप्पन में अपने पावन nagpur भूमि में बाईस प्रतिज्ञा जिनमें उल्लेख किया गया है कि मैं देवी देवताओं को नहीं मानूंगा, कर्मकांड नहीं बोलूंगा, झूठ नहीं बोलूंगा, ये सारी चीजें वहां पे बताया गया है। तो शायद ही इस वजह से भी बाबा साहब को कुछ लोग संकुचित बुद्धि वाले दिल के बाहर से मानते होंगे, बराबर। मगर आज की स्थिति क्या है? झूठ मुझे नहीं बोलना है, क्या गलत है? देवी देवताओं को नहीं मानना है, क्या गलत है? अगर बाबा साहब ने कभी ये नहीं बोला है कि आप यानी तिरस्कार करो या ऐसा भी। बुद्ध धर्म में उन्होंने पहले ही पेज पे स्पष्ट करके लिखा है कि मैं जो बोल रहा हूं वो सही है, ये मैं नहीं करा, वही मानो, ये भी मैं नहीं कहता। आप खुद बुद्धिजीवी हो, आप सोचो, जांचो, टटोलो, झंझोटो अपने दिमाग को और खुद डिसाइड करो कि जो चीज मैं बोल रहा हूं वह सही है या नहीं। कर्म करो, कर्म कांडों पे विश्वास मत करो। सत्यवादी बुद्धिज्म उन्होंने जो स्वीकार किया वो सत्य है। जन्म लिया तो मरना ही है, एग्जाम अगर देना है तो पढ़ाई करना है। अगर आप जिस किसी देवता को मानते होंगे उसके आगे कल अगर पेपर है तो पूरे साल भर जितनी भी अगरबत्तियां लगाना है, जितने भी फूल चढ़ा चढ़ाओ, मगर पढ़ाई मत करो। अगर आप पास होते होंगे तो हम भी अपना धर्म परिवर्तन करने को तैयार हैं। अगर कोई देवी देवता जिनको बच्चे पैदा नहीं, अभी बहुत सारी चीजें हो रही है, कहीं एक न्यूज भी आ रही थी कि किसी के मंदिर में ऐसे वो अलट पलट लोटांगन करके जाओ तो बच्चे भी हो जाते हैं। तो उसमें सुषमा अंधारे ने भी एक बहुत अच्छी बात कही थी कि बिना पति के अगर वैसा लोटांगन करते हुए और बच्चे अगर पैदा होते हैं तो हम भी जाने को तैयार हैं। तो जो चीजें कर्म करो, कर्म कांडों पे विश्वास मत करो, यही चीजें सभी, चाहे गुरु नानक हो, महात्मा फुले हो, बाबासाहेब आंबेडकर हो, सम्राट अशोक हो, या पहला जो समाज सुधारक बना वहां से लेकर अभी तक जो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर है वहां तक के सभी महापुरुषों ने यही बताया है। उनका पूरा जीवन काल इसी में गया। अब हम जाते हैं कर्मकांडों पे। तो एक सिंपल सी बात मैं बताना चाहूंगा कि अपन बहुत ज्यादा भूत बाधा, किसी ने ये किया, किसी ने वो किया, ये चीजों में विश्वास रखते हुए वो सारी चीजें अपन करते हैं। तो किसी पंडित के पास, किसी बुआबाजी के अपन जाते हैं, वो आपको बताता है कि आ, किसी ने ये किया तो अपने को आ, ये कोई आत्मा, भूत प्रेत, ये सारी चीजें आपके पीछे इसका ये है। अगर आप इन चीजों को मानते हो, सही बात है, मानना चाहिए। मैं कहूंगा नहीं मानना चाहिए तो मत मानो, ऐसा भी नहीं है। मगर सोचो कि आप जिस किसी समाज से हो और आप जिस भी महापुरुष को मानते हो, अगर माली समाज से हो तो महात्मा फुले को, एससी समाज डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हो गया, आ, ये हो गया कुम्हार हो गया, गोरा कुम्हार, बराबर, आ, अपना आदिवासी का कौन थे, बिरसा मुंडा हो गया। जितने भी महापुरुषों ने अपना पूरा जीवन काल हम जैसे हरामखोरों को कर्म कांडों से बाहर निकालने के लिए अर्पण किया, अपना आयुष्य पूरा त्याग दिया, तो क्या उनकी आत्मा नहीं होंगी?
सवाल पैदा होता ना, क्या उनकी आत्मा नहीं होंगी? क्या परिसर में घूमती नहीं होंगी? क्या उनकी आत्मा को चीड़नी आती होंगी कि साला इन हरामखोरों के लिए मैंने इतना किया तो फिर भी ये कर्मकांडों के तरफ ही जा रहा है, तो उसको पछाड़ के इसको नाम है पकड़ के सूतू, क्या ऐसा नहीं लगता होगा? तो जब उन अभी तक ना बाबा साहब की ना किसी को पछाड़ा, ना बुद्ध ने किसी को पछाड़ा, ना महात्मा फुले ने, ना बिरसा मुंडा ने, ना गोरा कुंभार ने, अभी तक ऐसी ऐसी बात आई क्या कभी कि किसी को बोरा गोरा कुंभार किसी के शरीर में प्रवेश किया, किसी को पछाड़ा, किसी को झोंबा, या किसी को बोला कि ऐसा ऐसा वैसा, अब तक नहीं हुआ, बराबर है। लेकिन हम अपने घर के बाजू में अगर एक आदमी ने सुसाइड किया, फट गई, हाँ बराबर है। फिर क्या रहता, हाँ ये आमदाम संदाम आमदाम बड़जी को बुलाओ, घर बांधो। वो साला पहले से तो मकान का काम हो चुका है और डबल से क्या बांध रहे पता नहीं। फिर कुछ तो भी दुआ इधर उधर पैदा करो, हाँ वो कहा अमुक धमुक क्या बोलता है पंडित कुछ पता नहीं। अगर उसको पूछो कि भाई आपने जो बोला उसका अर्थ क्या है, कभी नहीं पूछते। स्वाहा बोला तो स्वाहा, नहीं बोला तो हाँ हाँ। तो ये चीजें क्यों होती है, ये भी सोचना चाहिए कि जिन महापुरुषों ने अपना पूरा आयुष्य बलिदान दिया, संभाजी महाराज के टुकड़े किए गए, मराठा समाज के जो एक लड़वैया संभाजी महाराज थे, उनके टुकड़े करके भीमा नदी में डाल के वड़ू इस गांव में वो जो चमार था, हाँ गणपत चमार, उसने वो पूरे टुकड़े निकाल के उसको सिलवाया और अपने चमारवाड़ी में उसकी समाधि बनाई। तो क्या उनकी आत्मा भटकती नहीं होंगी? ये सारी चीजें सोचने लायक है। यही बाबा साहब ने बताया है कि आप बुद्धिजीवी हो। उन्होंने तो यह भी बोला था कि मेरी मूर्तियां भी मत बनवाना, मेरे मंदिर भी मत बनवाना, पुतले भी मत बनवाना, अगर हो सके तो मेरे नाम से एक आध शिक्षा का केंद्र शुरू करना या फिर अस्पताल बनाना या फिर जिससे रोजगार मिल सके ऐसा कार्य कर, कार्य करना। मगर हम बहुत ही ज्यादा अपना उनके प्रति प्रेम दिखाते, ये इनके बाबा साहब इसका पुतला सौ मीटर हो गया तो डेढ़ सौ मीटर होना, दो सौ फुट होना, पांच सौ फुट होना, कितने लगे? पांच सौ करोड़, हजार करोड़। तो हजार करोड़ में उसी के नाम का अगर मुफ्त शिक्षा केंद्र अगर खोला गया तो क्या बुरा है? अगर अच्छा अस्पताल खोला गया, अच्छी कंपनियां खोली गई जिसमें हमारे बच्चे काम करेंगे, उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, क्या गलत है? मगर ऐसा नहीं करेंगे हम। क्यों करेंगे?
अगर shrikantshahare ने nagpur में डेढ़ सौ फुट की बाबा साहब की अगर मूर्ति बनाई तो मेरा नाम पूरे विश्व में बड़ा हो जाएगा। अगर मुझे बड़ा बनना है तो मुझे वही काम करना है। अगर मैं शिक्षा केंद्र अगर खोलूं, खोलने जाऊंगा तो मुझे कोई सपोर्ट नहीं करेगा। ये पॉलिसी है, एक मोनोपोली चल रही है कि इनके नाम के ऊपर इन्होंने ऐसा बनाया तो मैं ऐसा बनाऊंगा। मगर ये भी हमको सोचना है कि जो हो रहा है उसकी क्या नीड है, क्या हमको गरज है, क्या हमको लगता है कि हम यहां से चौक में अगर जाना पड़ रहा है, पैदल भी जा सकते हैं, साइकिल की जरूरत है, मोटरसाइकिल की जरूरत है, फोर व्हीलर की जरूरत है, ये हमको सोचना है, ना कि अगले वाला अगर बोलेगा अरे क्या यार मार्केट जा रहा है, पैदल जा रहा है, तो वो उसने अगर बोला नहीं पैदल जा रहा है, अरे यार वो बोल रहा था मेरे को पैदल जा रहा है तो मैं गाड़ी ले लूं अभी, लेकिन उनका मेंटेनेंस तो वो नहीं करने आ रहेगा ना, अपन कुछ करना है। इसलिए अपने को सोचना है कि गरज जरूरत क्या चीज की है। अगर अपने को एजुकेशन की जरूरत है तो एजुकेशन के रिलेटेड ही सोचना है, एम्प्लॉयमेंट की जरूरत है तो उसी के बारे में सोचना है। जिसकी आवश्यकता अपने को पहले है वो अपने को सोचना है। बुद्ध ने बुद्धत्व प्राप्त करने के लिए बहुत कड़ी तपश्चर्या की, शायद ही कोई उस उनके जैसी तपश्चर्या किया हो। शरीर के ऊपर का पूरा जो अपना ये मांस है पूरा गल गया था, यहां तक कि उन्होंने तपश्चर्या की, फिर भी उनको बुद्धत्व प्राप्त नहीं हुआ। मगर जब सुजाता के हाथ से उन्होंने खीर खाई तब उनको बुद्धत्व प्राप्त हुआ। अब इससे क्या पता चलता है कि भूखे पेट ज्ञान प्राप्त भी नहीं किया जा सकता और बांटा भी नहीं जा सकता। सबसे पहले अपनी नीड क्या है कि पेट भरा होना चाहिए, तब जाके अपन जीवित रह सकेंगे। जीवित रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे तो किसी को कुछ बता सकेंगे, किसी का कुछ सुन सकेंगे, कोई कार्य अच्छे से कर सकेंगे। अगर पेट में कुछ नहीं है तो अपन कुछ भी नहीं कर सकते। तो ये छोटी-छोटी मगर बहुत बड़ी बातें ऐसी है कि जो अपने को सोचना है और उनको टटोलते हुए खुद के दिमाग से ही अपने को उतनी बुद्धिमत्ता तो है कि वो उस पे अपने को डिसीजन लेना है कि क्या ये सही है या गलत। अगर बाबा साहब चाहते तो संविधान में ये भी लिख के रख सकते थे कि इस भारत भूमि के इस पृथ्वी पर या भारत भूमि में जन्म लेने वाला, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, जन्म लेने वाला जीव सिर्फ बौद्ध धर्म का ही होगा। तो में लड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। भारत बौद्धमय हो, बौद्धमय हो, बाबा साहब का सपना है, बाबा साहब का सपना पूरा करना है, अधूरा सपना हम करेंगे पूरा, ये कहने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। मगर वो चीज भी कभी बाबा साहब ने नहीं की। बाबा साहब ने भी सब जीवों को अपने अपने अधिकार सरीके मिलना चाहिए, कोई भी भेदभाव ना हो, नियम कानून सबके लिए समान हो, और जैसे जैसे परिस्थितियां बदलेगी वैसे वैसे उस परिस्थिति के हिसाब से संविधान में बदलाव भी हो, ऐसे भी चीजें बाबा साहब ने बना के रखी। तो वो किसी एक जाति के लिए, एक धर्म के लिए या एक कम्युनिटी के लिए नहीं, तो इस भारत में रहने वाले सभी जीवों के लिए समान तरीके से बनाई गई है। इसलिए डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर से पहले भी जितने भी महापुरुष हुए, वो सभी महापुरुष हमारे लिए उतने ही मुख्य और आदरणीय है जितने की हम खुद की जिंदगी को समझते हैं। तो आज के इस डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर इनके जन्मदिन के पर्व पर छोटे खानी जो कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, उसमें हमें बोलने का अवसर मिला, आपने सुना। तो हम जाते जाते मैं आपको फिर से वही बात दोहराना चाहूँगा कि आज मैंने यहाँ पे जो भी कुछ बोला, मैं ये नहीं कहूँगा कि आप वो सत्य समझे, सही समझे या आपको वैसे ही रहना है, ये नियम बिल्कुल ही ना समझे। जो भी चीज़ मैंने बोला है उसको जांचिए, पड़तालिए, अभ्यास कीजिए कि वो सही मायने में सही है या गलत, और उसको स्वीकार करे या ना करे। सबको पुनः एकदा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर इनके एक से एक सौ तीसवीं जयंती के उपलक्ष्य में बहुत बहुत बधाई, शुभकामना देते हुए मैं अपने वाणी को यही विराम करता हूँ। जय भीम।